नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे एक और वीडियो में। आज हम बात करेंगे पीली सरसों के बारे में जो हमारे घर में धन का भंडार लगा देगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियों को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे। डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट और यूट्यूब वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, आप जाकर चेक कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सरसों दो तरह की होती है, पीली सरसों और काली सरसों। आज हम पीली सरसों के ऐसे उपाय की चर्चा करेंगे जिससे आपके जीवन में खुशियां भर जाएगी और धन तो समाप्त होने का नाम ही नहीं लेगा। जन्मों जन्म की गरीबी समाप्त हो जाएगी। घर और परिवार का माहौल अच्छा हो तो दिन भी अच्छा बीतता है और सुबह और शाम हर घर में पूजा की जाती है तथा घर में सुबह शाम सुगंधित अगरबत्ती धूप बत्ती भी जलाई जाती है। कपूर गूगल को जलाकर उसकी भी सुगंध घर में की जाती है। मुख्यतः घरों में दीपक भी जरूर जलाया जाता है। कुछ घरों में घी का दीपक जलाया जाता है तो कुछ घरों में तेल का दीपक जलाया जाता है। ऐसा घरों में इसलिए किया जाता है ताकि घर का वातावरण अच्छा बना रहे और नकारात्मकता घर में प्रवेश ना करे और सकारात्मकता बनी रहे और ईश्वर की कृपा भी प्राप्त हो। जब नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश कर जाती है तो घर का माहौल ही बदल जाता है, घर में रहना भी दूभर हो जाता है। आज हम पीली सरसों के ऐसे चमत्कारी उपाय के विषय में जानेंगे जो आपकी सभी समस्याओं का अंत कर धनधान्य को आपके घर में बढ़ा देगा। आपके घर धन की वर्षा होगी। पीली सरसों का ज्योतिष शास्त्र और तंत्र शास्त्र में बहुत महत्व बताया गया है। पीली सरसों का तंत्र शास्त्र में कई उपायों में प्रयोग किया जाता है तथा माता बगलामुखी की पूजा में भी पीली सरसों का अनिवार्य रूप से प्रयोग किया जाता है। माँ बगलामुखी हमें हर शत्रुओं से बचाती है और शत्रु को शांत कर हमें शत्रु से भय मुक्त कर देती है। साथ ही माता बगलामुखी हमें सभी कष्टों से भी बचाती है और जीवन की हर परेशानियों को समाप्त कर हमारी हर मनोकामना को पूरी करती है। एक मुट्ठी पीली सरसों को पीले कपड़े में कलावे की सहायता से बांधकर पोटली बना ले और अब उस पोटली को माता बगलामुखी के सामने रख दे और एक सरसों के तेल का दीपक भी माता बगलामुखी के सामने जलाकर रखें।
ऐसा करने से आपके जीवन में आने वाली हर बाधा दूर हो जाती है और माँ का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अगर आपके घर में परेशानियां अधिक है और नकारात्मक ऊर्जा का वास अधिक हो गया है तो आप रोज घर में सरसों के तेल का दीपक जलाकर उसमें पीली सरसों डाल दें तथा अपने पूरे घर में दीपक को घुमाकर हाथ से धूप दे तथा पूरे घर में इस दीपक को घुमाएं और टॉयलेट को छोड़कर आप इसे पूरे घर में घुमाएं। ऐसा करने से घर की सारी नकारात्मकता घर छोड़कर भाग खड़ी होगी। घर में धन की आवक रुक गई हो, घर में बरकत नहीं है, धन आता नहीं है, तो एक तवे को गर्म करके उसके ऊपर फिटकरी का टुकड़ा और पीली सरसों के कुछ दाने गर्म करें और अब सरसों चटकने लगेगी, आवाज करने लगेगी तो आप तवे को उतारकर उसे घर के आंगन में रख दें और इसके धुएं को पूरे घर में फैलने दें तथा जब पीली सरसों बिल्कुल ठंडी हो जाए तो इसे आप काले या नीले कागज में रखकर इसकी पुड़िया बनाकर घर के मुख्य दरवाजे से बाहर फेंक दें और याद रखें, फेंकने के बाद मुड़कर नहीं देखना है और अपने घर के अंदर आ जाएं। आप दरवाज़ा भी बंद करने के लिए ना मुड़े, दरवाज़ा आप कुछ समय पश्चात बंद कर सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर की हर नकारात्मक शक्ति आपके घर से बाहर निकल जाती है, क्योंकि पीली सरसों घर की जितनी भी नकारात्मक शक्ति होती है उसे अपने अंदर खींच लेती है। अगर आप राहु केतु तथा शनि की पीड़ा से ग्रसित हो, जो कि व्यक्ति का जीना तक दूभर कर देती है तथा घोर नरक जैसी यातनाओं से जीवन भर जाता है, सरसों का यह उपाय हमारे जीवन में राहु शनि केतु की चाहे कितनी परेशानी चल रही है उसे दूर कर देता है। आपको यह प्रयोग शाम के समय करना है। आपको अपने घर के मुखिया के सर के ऊपर से सात बार थोड़ी सी पीली सरसों लेकर वार लेना है, क्योंकि मुखिया पर ही परिवार का सारा दायित्व होता है, और वार कर सरसों को घर के टॉयलेट में फ्लश कर देना है। बस इतना करना है, इससे राहु केतु शनि की पीड़ा शांत होती है। अगर धन से जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप गुरुवार के दिन पीले कपड़े में थोड़ी पीली सरसों को गंगाजल के छींटे मारकर उसे शुद्ध कर ले और उसे अभिमंत्रित कर पीले कपड़े में रखकर उस पर थोड़ा कपूर रख ले और उस कपड़े की पोटली बना ले।
और उस पोटली को अपने मुख्य द्वार के ऊपर लटका दे और साथ ही अपने पूरे घर में रोज पीली सरसों को बिखेरे या एक दिन छोड़कर भी आप यह उपाय कर सकते हैं। ऐसा करने से आपके धन संबंधी जितनी भी परेशानी होगी सभी समाप्त हो जाएंगी और साथ ही वास्तु दोष भी समाप्त होगा। यह कुछ उपाय इतने जबरदस्त हैं, आप करें और आपकी सभी समस्याओं का हल होगा और आपको लाभ होने पर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। राधे राधे।